Hello students, Target Education Classes में आपका स्वागत है कल हमने राजस्तान पुलीस एक्जाम के लिए जो Shift 1 और Shift 2 के computer के questions हमने डाल दिये थे आज हम लेके आए 7 नुवंबर यानि आज का जो Shift 1 का paper हुआ है उसके लिए computer के questions जिसमें हम आपको हल भी बताएंगे और विसलेशन भी आपको समझाएंगे कि यह answer क्यों है और कहां से आया है शुरू करते हैं हमारा channel है Target Education Classes यदि आपने इसको subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए बेल आइकन जरूर दबाईए ताकि वीडियो का notification सबसे पहले आप तक पहुंचे देखे मिले ना मिले यह तो किस्मत की बात है हम कोशिस भी ना करें तो यह तो गलत बात है अगर हम कहीना कहीं सफलता अगर हम कहीना कहीं मेहनद से जी चुरा रहे हैं तो परिणाम अमारे सामने है फिर भी कोशी समय करते रहना चाहिए इसी के साथ पहला question निम लिखित में से विश्व का पहला graphical internet browser कौन सा है तो पहला जो graphical internet browser है वह AirVS पहला है तो इसमें answer हो जाएगा अब भी थोड़ा इसके बारे में knowledge ले लेते हैं तो AirVS है यह जो है Computer X Windows system है इसको release किया गया था 1922 में और was the first browser commonly available graphical यह पहला graphical user interface का जो है internet browser है तो हमें याद रखना AirVS निम लिखित में कौन सा विकल्प operating system का कारिये नहीं करता है तो operating system के देखिए memory management मुख्य कारिया process management मुख्य कारिया file management भी मुख्य कारिया तो database management जो है वो operating system का मुख्य कारिये नहीं तो answer D हो जाएगा इसका सही तो यह हमने list भी लगा दिये इसमें memory management, process management, device management, file management, security and control over system performance, job accounting और error detecting यह सब जो है कुछ मुख्य कारिये हैं और इसमें जो database management नहीं है तो इसका answer हो जाएगा D EEPROM का पूरा नाम क्या है तो EEPROM का जो पूरा नाम है वो है electrically erasable programmable read only memory तो इसमे answer जो बूई है electrically erasable programmable read only memory यह पूरा नाम होगा तो answer भी इसका सही होगा अब इस question में देखें निम लिकित में कौन एक computer operating system नहीं है computer operating system नहीं है तो android computer operating system नहीं है mobile का operating system है Symbian OS भी computer operating system नहीं है Firefox भी computer operating system नहीं है यह भी mobile और computer दोनों के लिए available है ios भी जो है computer operating system नहीं है यह mobile और उन्हों सभी के लिए है तो अब इसमें confusion है android हो गया Firefox हो गया तो इसके लिए चारों ही computer operating system नहीं mobile के लिए available है तो अब इसमें देखिए कि जो कौन सा सही होता है इसमें confusion है यह सा कह सकते हैं पाम OS किस परकार का operating computer operating system का उदाराना तो पाम OS जो है वो multitasking operating system है तो इसके अंदर answer B आपका वो सही होगा case memory नहीं कौन से memory नहीं है तो देखिए case एक memory है रेंडम एक्सेस memory रॉम रेंडम और मेमोरी है ALU बच गया तो arithmetic logical unit है यह memory नहीं है यह logical functions और arithmetic functions परफॉर्म करती है तो इसमें answer C हो जाएगा correct अब देखिए हमने एक वीडियो डाला था MS word के पचास important questions उसी के अंदर यह question था new blank document खोलने की shortcut control N जो होता है new तो उसमें भी आपको बताए गया यहां पे भी हम आपको बता रहे है control N सी एम ओएस चिप का उद्दे से क्या होता है तो देखिए सी ओएमस चिप में एक तरीके से बैटरी होती है इस बैटरी जो होती है आंत्रिक भागों में पावर देती है अगर यह खराब हो जाएगी तो समय और ती थी को भी री सेट हो जाएगी वो भी सही नहीं चलेगी तो इसका झालए करना आंस्वर इसका हो जाएगा C MS Word में कौन सा विकल्प एक तालिका में कई सेल्स को एक तालिका में एक सेल्स को कई सेल्स में विबाजित करना तो विबाजित हमें करना है हमें तोड़ना है तो split और किसको तोड़ना है एक सेल्स को दूसरी सेल्स को इसका सही आंस्वर हो जाएगा आंस्वर भी निम लिखित में कौन एक इन्पुट डिवाइस है तो इन्पुट डिवाइस स्पीकर से हम गाने सुनते हैं यानि वह आउटपूट हो गया प्रोजेक्टर हमें आउटपूट दिखाता है लाइट पेन के हम बात करें तो इससे हमें आउटपूट देता है तो सही आंस्वर कौन सा गया लाइट पेन यानि इसी आंस्वर का सही हो गया विंडोज 10 में ओपरेटिंग सिस्टम कहां उपस्तित होता है तो देखिए यह गबराने वाली चीज़ नहीं है डेट टैम हमेशा टास्क बार्ग में ही रहता है क्विटर में लोकल सी लोकल डी यह सब दिखाते हैं तो बच गया क्या टास्क बार्ग में डेट एंड टाइम का उप्शन आता है विंडोज 10 किस वर्स लॉंच किया गया था तो विंडोज 10 है वो 2015 में लॉंच किया गया था 29 जुलाई 2015 यानि आंस्वर बी जो है वो इसका का सही हो जाए गा कि बेंकिंग उद्धोगों में चेक सत्यापीत करने के लिए निम लिखित में से किस इंपूट डिवैस Ein करने के पहले केज़ाता है । देखाऊ गारे हम चैक ले जाते हैं तो वह चैक मसीन में तो MICR जो होता है इसका सही answer होगा कौन एक output device है वेब केमरा क्या करता है input लेता है speaker output देता है light pane अभी हमने पिछले के उसने में क्या input है OMR भी क्या input है ये पिछल के दोनों shift में OMR से related क्यों सनायते तो अभी जो इसका answer हो जाएगा हमसे पूछ रहा output device output device क्या है speaker है तो answer भी इसका सही होगा GUI के भी बहुत क्यों सना रहे user interface निम लिखित में से इस्तमाल नहीं करता है तो कल second shift में क्यों सनायता जिसमें कि मैं दिया हुआ था कि user interface क्या नहीं लेता है या क्या लेता है उसके अंदर तब उसमें graph भी एक option था तो GUI के लिए colors चाहिए icons चाहिए menu चाहिए graphs हमें नहीं चाहिए तो answer D हो जाएगा इसका सही तो second shift के जो बच्चे exam देने जारे उनके लिए तो सही है कि ये सारे videos देखे अगर possible नहीं है तो third बिन्दूओं के विञ्यास द्वारा जो image बनीवी वो किस से बनीवी बिन्दूओं से बनीवी है तो उस image किया बोलते है उस image को बोलते है डौत मैप अधिकतर बच्चों ने मेरे इसाब से pixel सही क्या होग पिक्सल क्या होता है एक image का छोटे से छोटा पार्ट होता है लेकिन यहां पर image बन चुकी है और वो image किसे बनी है? dot से बनी है तो उसको बोलते है dot map तो answer भी यहां पर सही हो जाएगा next question है कैसा input device जिसका उप्योग computer की screen पर रेखा या चितर बनाने के लिए करते हैं keyboard से रेखा या चितर नहीं बनेगी joystick से भी नहीं बनेगी scanner तो scan कर लेता है तो बच गया light pen यानि इसका answer क्या हो जाएगा सही हो जाएगा option से भी हम solution निकाल सकते हैं कि हमें क्या रखना होता है घमारे दिमांग को ठंडा रखना होता है बस अगर हमारे दिमांगों ठंडा रखेंगे अगर क्योंसर नहीं आ रहे हैं तो option से भी क्योंसरों कर सकते हैं अचर्म डभल्ı मटम य्जी का पूरा नाम तो यूझ consumo मार्रहाईगे कज सुएगे लेगा लेकिन soft copy नहीं मिलेगा यानि हमारे हाथ में कुछ नहीं आएगा जो है computer के अंदर ही रहेगा तो monitor हमें दिखाता दो है computer के अंदर ही दिखाता है virtual display टर्मिनल आउटपुट देगा प्लोटर आउटपुट देगा वीडियो सिस्टम तो नहीं होगा तो इसका आंद नहीं पूछ रहा है एक soft copy output device नहीं है तो यह monitor soft copy output device है visual display टर्मिनल आउटपुट दिवाईस है video भी दिखा देगा तो यह भी output soft copy output device है प्लोटर हमें क्या करेगा जो भी हम flex वगरे design करेंगे वह हाथ में आ जाएंगे तो वह hard copy output होगा तो soft copy output device नहीं है कौन सा प्लोटर आउटपुट दिवाईस का सही हो जाएगा एक output device है जो रेखाई खीचने के लिए pen का प्रियोग करती है तो इसमें सही कि आंसर होगा प्लोटर प्लोटर एक प्रकार का प्रिंटर ही है जो कि रेखाई खीचने के लिए pen का प्रियोग करता है निम लिखित में से कौन एक इंटर ब्राउजर है तो देखें टिंडर टिंडर पिकासा फ्लिकर यह नहीं है ओपेरा या ओपेरा मिनी आप लोगों न देली वील प्रिंटर यह सारे इंपेक्ट प्रिंटर लेजर प्रिंटर जो होता है वह इंपेक्ट प्रिंटर नहीं होता है इंपेक्ट प्रिंटर क्या करते हैं इंपेक्ट या निशान छोड़ते हैं वह तक तक की आवाद सी उनके अंदर आती लेजर प्रिंटर में लेज लेजर प्रिंटर में प्रिंट देदेगा तो हार्डवेर कोपियर मारे हाथ में देदेंगे मोनिटर जो है वो केवल दिखाएगा कोई गाना चल रहा है तो गाना दिखा देगा टारगेट एजुकेशन क्लासेज जो के मारा चैनल उसका वीडियो आप अगर इस मोबाइल के स्क्रीन पर देख रहे हैं तो वह दिखा देगा तो वह सौफ्ट आउटपुट डिवाइस है तो आंस्वर हो जाएगा इसका ए इंटरनेट ब्राउजर में कोई पेज दोबारा लोड करना है दोबारा लोड करना है तो उसके लिए हम बोलते हैं होगा कम्पीटर ग्राफिक्स के अंदर जो होरिजोंटल यानि 36 लंबाई और वर्टिकल यानि उर्द्वर्द लंबाई जो होती है उसको बोलते हैं आस्पेक्ट रेशियो जैसे कि आपको एक अंगतालिका में दो या अधिक सेल को सम्मिलित करके अब सम्मिलित करना है को क्या बलते हैं इस्थानिय कंप्यूटर से फाइल को इस्थानिय कंप्यूटर पर इस्थानांत्रित करना है तो बुक मारक तो सेव होता है वो नहीं होता ड्रॉप बोक्स एक टेक्निक है जिसके तुरू हम क्या करते हैं फाइल को बेह सकते हैं डाउनलोड से डाउनलोड होता है कास्टिंग का option आता है जिससे हम बेज़ते हैं तो answer जाएगा B फाइल बनाना operating system के प्रबंदन कारेब देखो file कौन बनाएगा memory में तो memory होगी process process करेगा security security करेगा तो file मनाएगा कौन file बनाएगा तो answer 6 का सहीर जाएगा 28% MS word में page की विशे सामगरी के प्रेश्ट भूमी में ghost text ghost text सम्मेलिट करने के लिए में water mark का उपयोग किया जाता है तो answer C हो जाएगा 29% यह तोड़ा reasoning type है आपस में किसना किसी परकार से अलग है तो a e u यह तो हो गए क्या जो हम बोलते हैं श्वर जिनको बोलते हैं वो गए पी बच गया तो डी यहां पर सही answer हो जाएगा तो यह आज के 29 जो में प्रसंद मिलें अगर कोई प्रसंद रहे भी गया तो हम description में डाल देंगे वीडियो आपको कैसा लगा यह हमें बताएगा और share कीजेगा ताकि जिनका एक्जाम अभी नहीं हुआ है वह ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को देखे और फाइदा उठाए एक्जाम में क्योस्टन्स जो हैं वह रिपीट हो रहे हैं इसी के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद all the best for future exam